एक आदमी गुस्से में बीवी से बोला, दिल करता है कि तेरे टुकड़े टुकड़े करके बाहर फेंक दूं। अचानक पड़ोस से आवाज आई, भाई ऊपर और नीचे वाला हिस्सा इधर फेंकना। पाकिस्तान में मां अपने बच्चे को डॉक्टर के पास लेकर गई और बोली, डॉक्टर साहब इसका खतना कर दो। डॉक्टर बोला, दो सौ रुपए लगेंगे। मां बोली, इत्तू से काम का इतनी ज्यादा फीस। डॉक्टर बोला, ये पांच सौ रुपए लो और मेरा सिर्फ हाथ में ही पकड़ लो।
अबे साले।
सरकारी नौकरी के लिए विकलांग इंटरव्यू हो रहा था। अधिकारी बोला, क्या आप विकलांग हैं? उम्मीदवार, जी हां, बम ब्लास्ट में मेरे दोनों एंड उड़ गए थे। अधिकारी बोला, ठीक है, तुम चुन लिए गए हो, कल से साढ़े बारह बजे आ जाना। उम्मीदवार बोला, लेकिन दफ्तर आने का समय तो साढ़े दस बजे का है। अधिकारी बोला, ये सरकारी दफ्तर है भैया, हम सुबह दो घंटे सिर्फ आंड ही खुजाते हैं, तुम क्या करोगे? सिपाही छुट्टी मांगता है, साहब मेरे पिता की मृत्यु हो गई, मुझे छुट्टी चाहिए। अफसर छुट्टी दे देता है। कुछ दिन बाद छुट्टी फिर मांगता है, साहब मेरी मां की मृत्यु हो गई, मुझे छुट्टी चाहिए। अफसर फिर छुट्टी दे देता है। कुछ महीनों बाद सिपाही बोला, साहब मेरे पिता की मृत्यु हो गई है। अफसर कहता है, तुम्हारे कितने माता पिता हैं? सिपाही बोला, साहब क्या बताऊं, जब पिता की मृत्यु होती है तो मां दूसरी शादी कर लेती है, जब मां की मृत्यु होती है तो पिता दूसरी शादी कर लेता है।
साले तू।